ग्रोवर ने आप और कॉंग्रिस के गटबंदन पर पृतिकरियाद देती हुए कहा है कि कॉंग्रिस पार्टी अपने इज़्जत बचाने के लिए कुछ भी कर सकती है अब ये तो पता नहीं किस-किस बिच्चू से साठगाट करेंगे लेकिन इससे बीजेपी को कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं है अब कॉंग्रिस पार्टी का तो पंच सरपंच भी नहीं बची है देश में रास्पटी तक हमारा है जहां तक बात है रहतक सीट को दो लाक बोट से जीतेंगे कांग्रिस के पास मैं आज भी कह रहा हूँ कोई कैंडिडेट नहीं है प्रिवारवाद है प्रिवारवाद है प्रिवारवाद की टिक्टे बस से वही में चिटका के चले जाते हैं जाते हैं एक बस में उतार जयते हैं यह टिकट दे नहीं लोक तंतर में विश्वास नहीं है हम किसी परिवार के टिकेट की गोचना नहीं करनी रश्टी चुनाव समीती को नाम भेजे जा चुकी है जल्दी पृत्याश्यों की गोश्णा कर दी जाएगी उन्होंने कहा कि देश में रामराज है हरवर्ग प्रधनमंदरी नरिद मोदी की नीतियों से खुश है उन्होंने अपने संबोधन में कहा कि कौन कहता है दीबंद स पहराल चुनाव का गर्महट पूरे जोर में है और सभी पार्टी एक दूसरे परशब्द के वाड़ देजी से छोड़ रहे हैं लेकिन देखना होगा कि इन बातों का चुनाव के नतीजों पर कितना प्रभाव पड़ता है रोतक से देविंद शर्मा की रिपोर्ट